Good morning friends, welcome back again my channel HP23 Anil army rider and HP23 ANIL MOTIVATIONAL। दोस्तों आप लोगों का तहे दिल से स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर। तो फिर आप लोगों के सामने आ गया हूं दोस्तों, और आशा करता हूं कि आप अपने, अपने घर पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे दोस्तों। तो दोस्तों अगर मेरे वीडियोस आप लोगों को अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। तो दोस्तों चलिए आज बात करेंगे हम इंपॉर्टेंट जानकारी के बारे में दोस्तों। तो जो कि, ए, मेरे जो, अ, सिविल पर्सनस हैं, जो सिविल में जो मेरे भाई हैं, जो, जो अपनी Army की प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो कि भर्ती होने के लिए 1600 meter की रनिंग के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उसके लिए मेरी कुछ ज़रूरी टिप्स हैं, running tips हैं जो मैं उनको बताना चाहूँगा दोस्तों। मैं अपना एक्सपीरियंस उनके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ दोस्तों, ताकि वो इस टिप्स को क्या है आसानी से, अ, अ, इस चीज़ के ऊपर क्या अपना, अ, अ, वो वर्क कर सके, उसको वर्कआउट कर सके दोस्तों। तो चलिए बात करते हैं 1600 metre running tips, जिसकी मदद से आप रनिंग में फर्स्ट ग्रुप में कैसे कर सकते हैं दोस्तों। तो Indian army रैली में सबसे पहले फिजिकल टेस्ट होता है दोस्तों। फिजिकल टेस्ट में सर्वप्रथम जो है सबसे पहले 1600 meter यानी कि 1.6 किलोमीटर रनिंग होती है दोस्तों। तो केवल 3% से 8% नौजवान ही Indian army running के टेस्ट को सफलतापूर्वक पूर्वक जो है पास कर पाते हैं दोस्तों। यदि आप Indian army में भर्ती होना चाहते हैं दोस्तों, तो आपका फिजिकल में 100 मार्क्स लाने की कोशिश होनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि फिजिकल में 100 नंबर मिलते, मिल, मिलने से क्या होगा, आपका मेरिट में स्थान पाना आसान हो जाता है दोस्तों। मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा, आसान हो जाता है दोस्तों, पाना आ नहीं जाता, आसान हो जाता है दोस्तों। तो फिजिकल में अच्छे मार्क्स लाने के लिए आपको Army की 1600 meter दौड़ प्रथम ग्रुप में करनी पड़ेगी दोस्तों। यदि आपको, आपने भी अभी तक अगर Indian army running की तैयारी नहीं की है दोस्तों, तथा 1600 meter दौड़ की तैयारी शुरू करना चाहते हैं दोस्तों, तो नीचे दिए गए जो मेरा लिंक है उस पोस्ट को जरूर पढ़ें दोस्तों। और दोस्तों मदद, अ, जिसकी, जिससे क्या आपकी मदद में आप सिर्फ केवल 3 महीने में Indian army की जी रनिंग की, की वो जो तैयारी है दोस्तों वो आप कर सकते हैं दोस्तों यहाँ से। तो दोस्तों Indian army जो फिजिकल की तैयारी केवल 3 महीने में करने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए दोस्तों, आप मेरे चैनल पर टिप्स देखते रहिए दोस्तों। मैं आपको वो running tips बताऊंगा जो आपको Indian army में फिजिकल जो है के दिन के इस्तेमाल करने हैं दोस्तों। जिस दिन आपका फिजिकल टेस्ट होगा दोस्तों उस दिन वो टिप्स आपको इस्तेमाल करने हैं। ये टिप्स जो है 100% रनिंग में पास होने के लिए काम करती है दोस्तों, और फिजिकल इंस्ट्रक्टर के द्वारा इन टिप्स को Army running के लिए डिज़ाइन किया गया है दोस्तों। तो ये चीज़ मैं आज आप लोगों को दोस्तों यहाँ पर बताने वाला हूँ दोस्तों। Indian army की जो 1600 meter जो running tips है तथा Army में भर्ती होने से संबंधित टिप्स के लिए आप मेरे channel HP23 ANIL army rider तथा HP23 ANIL MOTIVATIONAL को अवश्य सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। तो दोस्तों Indian army की 1600 meter की running tips चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो पहले टिप्स में बात करूं कि जिस दिन आपका फिजिकल हो उससे 3 दिन पहले आप रनिंग प्रैक्टिस बंद कर दें दोस्तों। इससे आपकी मांसपेशियां पूरी तरह से रिलैक्स होकर रनिंग के लिए तैयार हो जाएंगी और फिजिकल के दिन आपको थकावट तथा मांसपेशियों में दर्द बिल्कुल नहीं होगा दोस्तों। बात करूं सेकंड नंबर पॉइंट की दोस्तों, तो फिजिकल से एक दिन पहले आपको हल्का भोजन खाना है और अगले दिन सुबह उठकर आपको एक गिलास पानी पीना है तथा फ्रेश हो जाना है दोस्तों। बात करूं पॉइंट नंबर 3 की दोस्तों, रनिंग वाले दिन से पहली रात आपने दांतों को ब्रश करके सोना है दोस्तों, और सुबह में बगैर टूथपेस्ट और ब्रश किए ब्रश करना है दोस्तों, आपको नहीं करना है दोस्तों वहाँ पर। ऐसा करने से दौड़ते समय आपको प्यास नहीं लगेगी और आपका मुंह नहीं सूखेगा दोस्तों। बात करूँ पॉइंट नंबर फोर की दोस्तों, तो आर्मी दौड़ के लिए जो है अच्छे रनिंग जूते खरीदने होंगे दोस्तों, और उन्हें फिजिकल से कुछ दिन पहले इस्तेमाल करना होगा ताकि Indian Army दौड़ वाले दिन तक वो आपके पैरों में अच्छी तरह से फिट हो जाएं दोस्तों। कुछ नौजवान सोचते हैं कि running shoes Indian army running में ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होते दोस्तों। मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि अच्छे रनिंग शूज़ हल्के होने और अच्छी सोल होने से पाँच मीटर का अंतर डालते हैं दोस्तों, और यही पाँच मीटर आपको फेल से पास और सेकंड ग्रुप से फर्स्ट ग्रुप में डाल सकता है दोस्तों। यही कारण है कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खिलाड़ी अच्छे जूतों का इस्तेमाल करते हैं दोस्तों। तो बात करता हूं दोस्तों पॉइंट नंबर फाइव की, रनिंग के लिए एथलेटिक जुराबों का इस्तेमाल करें दोस्तों। अच्छी जुराबें पसीना सोखती हैं और पैरों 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 पैर के जो ओर में जूते के संघर्ष से जो है बचाती है दोस्तों, जिससे आपके पैर में कॉर्न तथा चोट नहीं लगती दोस्तों। कैंडिडेट को Indian Army running की प्रैक्टिस के दौरान से ही अच्छे जूते और जुराबों का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि फिजिकल के समय उसके पैर पर चोट वगैरह से वो बचा रहे दोस्तों। बात करूँ पॉइंट नंबर सिक्स की दोस्तों, तो Indian Army में जो 1600 meter running है वो हाफ पैंट निक्कर में दौड़ से इससे आपके कदम की लंबाई बढ़ेगी दोस्तों, तथा कम समय में ज़्यादा दूरी तय करने में आपको मदद मिलेगी दोस्तों। इसलिए आप हाफ पैंट में हमेशा रनिंग करें दोस्तों। आ, बात करूँ पॉइंट नंबर सेवन की दोस्तों, रनिंग ग्राउंड में जाने से पहले थोड़ा सा एक से दो पानी अवश्य पिएं तथा बाथरूम वगैरह कर लें ताकि रनिंग से पहले आप बिल्कुल कंफर्टेबल हो सके दोस्तों। पॉइंट बात करूँ पॉइंट नंबर आठ की दोस्तों, रनिंग शुरू होने से पहले पाँच से दस मिनट आप वार्म अप स्ट्रेचिंग exercise अवश्य करें दोस्तों। Point number nine, running ground में हमेशा सबसे आगे और ग्राउंड के अंदर होने वाली साइड की ओर खड़े हों दोस्तों। पॉइंट नंबर टेन दोस्तों, ग्रुप में सबसे आगे खड़े होने से आपको शुरू में रुकावट का सामना नहीं करना पड़ता दोस्तों। पीछे वाले कैंडिडेट को भीड़ से बाहर निकलने में ही पंद्रह से तीस सेकंड लग जाते हैं दोस्तों। बहुत बार कैंडिडेट भीड़ से आगे निकलते समय गिर भी जाते हैं दोस्तों, इसलिए सबसे बचने के लिए सबसे आगे खड़े हों दोस्तों। बात करूं नेक्स्ट पॉइंट की दोस्तों, यहाँ पर तो ग्राउंड के अंदर वाली साइड में खड़े होने से क्या होगा, आपकी जो दूरी है 1600 मीटर की हो जाती है दोस्तों। यदि ग्राउंड के बाहर वाली साइड से दौड़ोगे तो आपको ग्राउंड में 5 से 10 मीटर ज़्यादा दौड़ना पड़ेगा दोस्तों, जो चार राउंड का मिलकर 20 से 40 मीटर हो जाता है दोस्तों। इसलिए कोशिश करें कि ग्रुप में सबसे आगे और ग्राउंड के अंदर वाली साइड की ओर खड़े हों दोस्तों। बात करूं नेक्स्ट पॉइंट की दोस्तों, 1600 meter running जो कि शुरू होने से पहले अलर्ट रहें तथा रनिंग शुरू करने के आदेश का इंतजार करें दोस्तों। रनिंग शुरू होते ही पहले 50 मीटर तक थोड़ी सी ज़्यादा स्पीड में दौड़ दौड़ दौड़, दौड़ें ताकि आप ग्रुप की भीड़ में ना फंसें दोस्तों। 50 मीटर के बाद आप अपनी सामान्य स्पीड में आ सक, स्पीड में आ सकते हैं दोस्तों। रनिंग के शुरू में ही ज़्यादा दम ना लगाएँ, मध्यम स्पीड से दौड़ना है दोस्तों आपने। दौड़ते समय पैर के आगे वाले जो हिस्से में के ऊपर दौड़ें और हमेशा स्पीड ज़्यादा मिलती है, जिससे क्या अगर आप फुट पे, अगर आप फ्लैट एड़ी पे दौड़ोगे तो आपको स्पीड ज़्यादा नहीं मिलेगी कभी भी, आप क्या है आपकी रनिंग कम होगी दोस्तों। लेकिन अगर पंजे के ऊपर आप दौड़ोगे, पंजे के ऊपर वाले हिस्से पे अगर आप दौड़ोगे तो क्या होगा, आपको ज़्यादा उससे क्या फोर्स मिलेगा आगे की तरफ भागने के लिए दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट की बात करूँ दोस्तों तो 1600 मीटर रनिंग करते टाइम शरीर को थोड़ा सा आगे की तरफ आपने झुका के रखना है, ताकि उसके तभी आपने दौड़ना, आगे की तरफ झुकाना है, शरीर को झुका के रखना है दोस्तों, ताकि रनिंग करने में आपको क्या आसानी रहेगी जिससे दोस्तों। उसे क्या होगा, शरीर का सरफेस एरिया एरिया जो होगा आपका कम हो जाता है दोस्तों, तथा हवा से जो घर्षण का घर्षण जो है, हवा का घर्षण क्या है कम हो जाता है और दौड़ने की स्पीड भी बढ़ती है दोस्तों। इससे ग्रुप में ना ही सबसे आगे और ना ही सबसे पीछे रहना है दोस्तों, एक स्पीड बनाकर आपने दौड़ते रहना है दोस्तों। Indian Army भर्ती की 1600 मीटर दौड़ में के तीन राउंड होते हैं, जो कि 1200 मीटर होने के बाद आपकी जो जो थर्ड राउंड है ना, थर्ड राउंड होने के बाद जब आपका 1200 मीटर हो जाता है, तब आपने क्या करना, अपनी स्पीड को क्या है बढ़ाना है दोस्तों, बढ़ाना है, धीरे धीरे उसको बढ़ाने की बढ़ाना है उसको, और एक कैंडिडेट को पीछे छोड़ना शुरू करना है, एक एक कैंडिडेट को आपने पीछे करते जाना है, धीरे धीरे अपने स्टेप को बढ़ाते जाना है दोस्तों। आपने वहाँ पर बात करूँ नेक्स्ट स्टेप की दोस्तों, तो वो है 1600 मीटर की रनिंग में आपको इतना स्टेमिना बचा के रखना है कि अंतिम 100 मीटर से आपको क्या है 200 मीटर तक आप स्प्रिंट या तेज स्पीड में दौड़ सकें दोस्तों। क्योंकि जो लास्ट का जो 100 मीटर होता है या 200 मीटर होता है, वो सबसे मेन उस वहाँ पर रनिंग में वो वो क्या बोलते हैं आपको उसमें दिखाएगा दोस्तों वहाँ पर, क्योंकि वो सबसे एक इम्पॉर्टेंट और अहम पार्ट होता है इस रनिंग का जो लास्ट में आपको करना है दोस्तों यहाँ पर। तो रनिंग के आखिरी 100 मीटर में पूरा स्टेमिना आप लगा देंगे और पूरी स्पीड के साथ आपको दौड़ को समाप्त करना है। तो आपने अपने स्टेमिना को पूरा लास्ट टू सौ हंड्रेड से टू हंड्रेड मीटर के अंदर आपने पूरा अपने स्टेमिना को, ताकत को लगा देना है वहाँ पर, पूरी स्पीड के साथ दौड़ना है वहाँ पर। दौड़ खत्म करते ही तीन से पाँच मिनट तक आपने जंप करते रहना है दोस्तों, हिलते डुलते रहना है, एकदम से शरीर को ठंडा नहीं होने देना दोस्तों कभी भी आपने। हमेशा जब भी आपकी दौड़ खत्म होगी तो उसके बाद आपने तीन से पाँच मिनट क्या करना है दोस्तों, जंप करना है और उसके बाद हिलते डुलते रहना, एकदम शरीर को क्या ठंडा नहीं होने देना आपने यहाँ पर। तो दोस्तों ये थे Indian Army के 1600 मीटर रनिंग की टिप्स दोस्तों। अगर जो टिप्स मैंने आपको बताई हैं तो आप उनको फॉलो करें और 1600 मीटर में आप रनिंग में सफलता पा सकते हैं। परंतु दोस्तों उससे पहले आपको रनिंग के लिए खूब सारी मेहनत करने की आवश्यकता होती है दोस्तों, तो वो मेहनत आपको करनी पड़ेगी दोस्तों। ये टिप्स भी तभी काम करती हैं जब आपने 1600 मीटर रनिंग की आर्मी भर्ती से पहले अच्छे से तैयारी कर रखी हो दोस्तों।
इस टिप्स की मदद से आप अपने टाइमिंग में, आपके टाइमिंग जो है उसमें इम्प्रूवमेंट होगी दोस्तों। दोस्तों अगर ये अगर आपको मेरी टिप्स अच्छी लगी हो तो फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें सो दोस्तों, ताकि Army ki taiyari कर रहे नौजवान इन टिप्स की मदद से Indian Army का फिजिकल टेस्ट पास कर सकें दोस्तों। मेरी हमेशा यही कोशिश रहेगी दोस्तों कि अच्छी से अच्छी जो इन्फॉर्मेशन है मैं आप लोगों तक पहुंचाऊं दोस्तों। जो नौजवान है जो Indian Army में भर्ती होने जा रहे हैं उनके लिए ये जानकारी अगर महत्वपूर्ण है और उनको ये जानकारी अच्छी लगी हो दोस्तों तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं दोस्तों कि मुझे और कौन सी वीडियो आप लोगों के लिए लानी चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह एक नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव जानकारी के साथ दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।